Bigg Boss season 17 के घर के अंदर अपकमिंग एपिसोड में, यानी कि वीकेंड के वार के एपिसोड में अभिषेक कुमार के आँखों से आँसू निकलने वाले हैं। और इसका जो सबसे बड़ा कारण है, वो कारण है समर्थ जुरेल का इविक्शन। जी हाँ, समर्थ जुरेल का इविक्शन जो है, जैसे कि आप सभी दर्शक जानते हैं, वो हो चुका है और अभिषेक कुमार जो है फूट फूट कर रोता हुआ नजर आएगा। जिसके बाद आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, यहां पर ईशा, अंकिता, मुनव्वर, ये सभी को लगने वाला है दोस्तों सबसे बड़ा झटका। आज हम आप सभी दर्शकों के सामने यही बात बताएंगे, यही राज खोलेंगे कि अभिषेक कुमार तो यहां पर समर्थ को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे और समर्थ भी यहां अभिषेक को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे, लेकिन अभिषेक के सामने जो है माफी आखिर क्यों मांगी। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। चलिए बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में आप सभी दर्शकों के सामने यही बात बताना चाहते हैं। समर्थ जुरेल का इविक्शन करवा दिया Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर करण जौहर ने, जिसके बाद समर्थ जो है इस बात को जानते हैं, इस बात को समझते हैं कि उसने ईशा पर विश्वास कर कर कितनी बड़ी गलती की अभिषेक कुमार के साथ पंगा लेकर। अब ऐसा क्या हुआ तो यहां पर ईशा मालवीय जो है अपनी डैड की बातों को मानते हुए ईशा मालवीय समर्थ जुरेल के फीलिंग्स की कदर ना करते हुए उसकी इंसल्ट करती है और साथ ही साथ काफी ऐसी ऐसी बातें बोलती है जो कि अ, अ, मतलब गर्लफ्रेंड के तौर पर उन्हें नहीं बोलना चाहिए था यहां पर समर्थ को। जिसके बाद समर्थ बहुत ज्यादा टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं और अभिषेक के सामने जाकर माफी मांगने लगते हैं अभिषेक कुमार से। ना सिर्फ माफी मांगने लगते हैं बल्कि वो ये भी कह रहे होते हैं अभिषेक कुमार से कि अभिषेक मुझे माफ कर दो, मैं ईशा पर विश्वास कर कर मैंने बहुत बड़ी गलती की, मैंने तुम्हें पोक किया, तुम्हारे मेंटल हेल्थ का मैंने मजाक बनाया, ये लड़की किसी के लायक नहीं है, ये लड़की किसी को समझने के लायक बिल्कुल भी नहीं है, प्लीज मुझे माफ कर दो। ये बात जो है वो कहते हुए यहां नजर आएंगे दोस्तों, कोई और नहीं बल्कि आपको बताना चाहते हैं समर्थ जुरेल। जिसके बाद यहां पर अभिषेक कुमार जो है वो रोते हुए नजर आएंगे और उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा जो उसने थप्पड़ मारा था समर्थ को। इस बात को लेकर वो गिल्टी ट्रिप पर जाएंगे और गिल्टी ट्रिप पर ना सिर्फ जाएंगे बल्कि माफ़ी मांगते हुए नजर आएंगे कि भाई मैंने जो भी किया वो गलती में मैंने किया, अगर मुझे माफ़ कर सकता है तो तू भी मुझे माफ़ कर दे और तेरी कोई गलती नहीं है। ये ईशा ही जो है वो किसी को स-, उन्होंने समझा नहीं, ईशा सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर नाम कमाने के लिए आई है, उसने मेरा भी इस्तेमाल किया स्टार्टिंग के दिनों में, इसके बाद उसने तेरा भी इस्तेमाल किया। और मुझे ये बात का, अ, मतलब मुझे ये बात पता था कि ईशा एक ना एक दिन तुम्हें भी धोखा देगी और वो वही कर रही है। वो उसके डैड आने के बाद जो है वो पूरी तरह से बदल चुकी है और मैंने सुना है कि उसके डैड जो है तुमसे भी यहाँ पर आ, मतलब अलग रखना चाहते हैं ईशा मालवीय को। ये बात जो है वो कहते हुए दुखड़ा जो है वो रोते हुए नजर आएंगे और हाथ जोड़कर माफी मांगते हुए नजर आएंगे दोस्तों Bigg Boss सीजन 17 के घर के अंदर। यही नहीं बल्कि यहाँ पर मुनव्वर फारूकी, अंकिता लोखंडे और साथ ही साथ ईशा मालवीय जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वो शौक होने वाले हैं ये सब देखकर, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी नहीं लगा था कि समर्थ और अभिषेक जो एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं कर सकते हैं, जो नहीं करते हैं, वो जाते जाते समर्थ जो है अभिषेक से माफ़ी मांगे और समर्थ के जाने के बाद जाने से अभिषेक कुमार इतना ज़्यादा हर्ट होंगे और जब इसके पीछे की वजह जब वो लोग जानेंगे तो उन्हें भी बहुत बड़ा झटका जो है यहाँ पर लगने वाला है। सो इतनी बड़ी अपडेट जो है वो निकलकर सामने आ रही है दोस्तों Bigg Boss सीजन 17 के घर से। सो कितने ज़्यादा आप हैं एक्साइटेड इसे लेकर कमेंट के ज़रिए आप हमें ये बात ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी।